मित्रों, स्वागत है आपका MP Patwari आपकी बारी चैनल में। चलिए स्टार्ट करते हैं कंप्यूटर की क्लास। आज की क्लास में हम MP Patwari 2017 में जो एग्ज़ाम हुआ था पटवारी का, उसकी 11 दिसंबर 2017 के शिफ्ट टू के कंप्यूटर के सभी क्वेश्चंस को डिटेल में वन बाई वन डिस्कस करेंगे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, गूगल द्वारा जारी इंटरनेट ब्राउज़र क्या है? Internet browser released by Google. तो ये लोग आप सभी लोगों को पता है, बहुत ही यूज होने वाला ब्राउज़र है गूगल क्रोम। लेकिन बाकी ऑप्शन को भी हम एक बार देख लेते हैं। फायरफॉक्स, फायरफॉक्स किसके द्वारा रिलीज किया गया? मोजिला, मोजिला फायरफॉक्स का है। फिर नेटस्केप, नेटस्केप, नेटस्केप नेविगेटर जो आपका ब्राउज़र है वो नेटस्केप कॉरपोरेशन के द्वारा लॉन्च किया गया या डिस्क, डिस्कवर किया गया। सफारी आपका एप्पल का है, एप्पल कंपनी के द्वारा सफारी ब्राउज़र लॉन्च किया जाता है या विकसित किया गया। चलिए इसको हम डिटेल में देख लेते हैं थोड़ा सा। गूगल क्रोम ब्राउज़र को सबसे पहले सितंबर 2008 में केवल माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ के लिए, एम एस विंडो के लिए लॉन्च किया गया था और Windows operating Windows operating system की सफलता के बाद इसे Mac operating system, Linux operating system और एंड्रॉयड जो मोबाइल में यूज होता है, आईफोन डिवाइसेस के लिए भी विकसित किया गया। आज क्रोम ब्राउज़र का इस्तेमाल दुनिया भर के डिवाइसेस में मुख्य ब्राउज़र के रूप में किया जाता है और किया जा रहा है। आप लोग भी कर रहे हैं, आप लोग भी मोबाइल में या अपने लैपटॉप में सबसे ज़्यादा यूज होने वाला गूगल क्रोम ब्राउज़र है। फायरफॉक्स ब्राउज़र ये आपका मोजिला फाउंडेशन के द्वारा तथा मोजिला कॉरपोरेशन के द्वारा विकसित किया गया। फायरफॉक्स ब्राउज़र को पहली बार सन 2002 में लॉन्च किया गया था। इसके बाद अब तक फायरफॉक्स ब्राउज़र के दर्जनों संस्करण आ चुके हैं और फायरफॉक्स ब्राउज़र का लेटेस्ट वर्जन जो है फायरफॉक्स 63 है। सफारी एप्पल कंपनी का वेब ब्राउज़र है। एप्पल ने हाल ही में सफारी का नया संस्करण सफारी 4 लॉन्च किया है, जिसमें नाइट्रो इंजन लगाया गया है। तो आपको इतना जानना है कि सफारी जो है एप्पल कंपनी का वेब ब्राउज़र है और नया अभी लेटेस्ट इसका जो वर्जन है सफारी 4 है और इसमें नाइट्रो इंजन लगाया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखने के पहले एक इम्पोर्टेंट घोषणा है आप लोगों के लिए, अनाउंसमेंट है। सुपर थर्टी बैच स्टार्ट हो चुका है। फर्स्ट अक्टूबर से आपके बैचेस स्टार्ट हैं, रजिस्ट्रेशन स्टार्ट है। जल्द से जल्द रजिस्टर रजिस्ट्रेशन आप लोग करा सकते हैं जो भी इंटरेस्टेड हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम हमारा ब्राउज़र में वह बॉक्स जहां यू आर एल टाइप कर सकते हैं क्या कहलाता है। तो जब भी हम ब्राउज़र खोलेंगे उसमें कुछ टाइप करेंगे तो ये जो सबसे ऊपर वाला जो बार होता है इसे हम बोलते हैं एड्रेस बार। इसी में यू आर एल टाइप होता है।
इस एड्रेस बार में क्या टाइप होता है? U R L. U R L का फुल फॉर्म भी पूछा जाता है, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। ये एक प्रकार का एड्रेस है किसी भी वेबसाइट, किसी भी वेब पेज या किसी भी डॉक्यूमेंट का। तो यदि हमको किसी भी ब्राउज़र में किसी भी फाइल, किसी भी वेबसाइट का एड्रेस फाइंड आउट करना है, वही आपका कहलाता है यू आर एल। और ये एड्रेस बार जो होता है टॉप में होता है, इसी बॉक्स को हम एड्रेस बार बोलते हैं। तो आपका ऑप्शन हो जाएगा एड्रेस बार। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एम एस वर्ड में कंट्रोल प्लस यू का क्या कार्य होता है? तो कंट्रोल प्लस you underline या हाईलाइट करने के लिए यूज होता है, हमने देखा भी था। कंट्रोल प्लस पी क्या हो जाएगा आपका? प्रिंट करने के लिए। कंट्रोल प्लस ए सभी को सेलेक्ट करने के लिए, कंट्रोल प्लस एस सेव करने के लिए। तो ये काफ़ी ईजी है, इसकी क्लास हम ले चुके हैं, आप प्ले लिस्ट में जाके क्लास को एक बार देख लीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एम एस वर्ड में डॉक्यूमेंट के आरंभ में एक सूची जिसमें अध्यायों के नाम होते हैं, शीर्षक होता है, अध्यायों के नाम या शीर्षक पृष्ठ संख्या के साथ कहलाती है। तो हमारी जो टेबल होती है एम एस वर्ड में, तो एम एस वर्ड में भी टेबल बनती है, एम एस वर्ड में भी जो टेबल होती है उसका टाइटल होता है, कुछ शीर्षक होता है, अध्याय का नाम होता है, उसमें पृष्ठ नंबर भी होते हैं। तो टेबल ऑफ कंटेंट्स, जो टेबल ऑफ कंटेंट्स है उसी को हम क्या बोलते हैं एम एस वर्ड में, डॉक्यूमेंट के आरंभ में एक सूची जिसमें अध्यायों के नाम पूछा जाता है तो उसको टेबल ऑफ कंटेंट बोलते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा एक कंप्यूटर हार्डवेयर नहीं है? तो कंप्यूटर हार्डवेयर नहीं है। हार्डवेयर क्या होता है? हार्डवेयर का मतलब होता है जिसे हम टच कर सकते हैं, जिसे महसूस कर सकते हैं, फिजिकली जिसको हम टच कर सकते हैं। तो माउस आपका इसको टच किया जा सकता है, मॉनिटर को टच किया जा सकता है, कीबोर्ड को। ये हमारे हार्डवेयर की एग्जांपल है। और एंटीवायरस एक प्रकार का सॉफ्टवेयर है, जैसे ऑपरेटिंग सिस्टम, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, जैसे M S Word, M S Excel, ये सभी जो सॉफ्टवेयर होते हैं, ये एंटीवायरस भी इसी प्रकार का एक सॉफ्टवेयर है, लेकिन ये डिस्ट्रॉय करने वाला सॉफ्टवेयर होता है, खतरनाक सॉफ्टवेयर होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एम एस वर्ड में प्रिंटिंग के दौरान निम्नलिखित में से किस पेज ओरिएंटेशन का उपयोग किया जाता है? तो एम एस वर्ड में जो डिफ़ॉल्ट पेज ओरिएंटेशन होता है वो होता है पोर्ट्रेट। क्या होता है? पोर्ट्रेट। और प्रिंटिंग के लिए पेज ओरिएंटेशन की यदि हम बात करेंगे तो मुख्य रूप से हमारे पास पोर्ट्रेट और लैंडस्केप दो प्रकार के ऑप्शन होते हैं। लैंडस्केप तो पोर्ट्रेट आपका जो वर्टिकली होता है, ऊर्ध्वाधर ए ए फोर साइज का जो पेज होता है पोर्ट्रेट वर्टिकली, उसे हम पोर्ट्रेट ओरिएंटेशन बोलते हैं, पेज ओरिएंटेशन। और लैंडस्केप में क्या होता है आपका क्षैतिज, आपका क्या होता है हॉरिजॉन्टल जो होता है। तो दो प्रकार के होते हैं। तो इसमें आपका पोर्ट्रेट लैंडस्केप तो दिया नहीं, वैसे भी बाय डिफ़ॉल्ट पोर्ट्रेट होता है, तो इसलिए हम पोर्ट्रेट को ओके करेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है एम एस वर्ड 2007 में control plus equal to, control के साथ यदि इक्वल टू प्रेस करें, ये किसके शॉर्टकट के लिए यूज किया जाता है? ये हमने बताया था, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, प्रीवियस क्लास में हमने डिस्कस किया है। तो सब स्क्रिप्ट के लिए यूज किया जाता है। जैसे हमको लिखना है एच टू ओ, तो ये जो हमने एच के नीचे टू लिखा है इसी को हम बोलेंगे सब स्क्रिप्ट। और इस सब स्क्रिप्ट को हमको लिखने के लिए क्या शॉर्टकट यूज करना पड़ेगा? Control plus equal to, control के साथ इक्वल टू को प्रेस करना पड़ेगा। चलिए सुपर स्क्रिप्ट को भी देख लेते हैं। सुपर स्क्रिप्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट है। सुपर स्क्रिप्ट जैसे हमको लिखना है X square plus Y square, तो एक्स स्क्वायर जो ये स्क्वायर है यही है सुपर स्क्रिप्ट। और इसी सुपर स्क्रिप्ट के लिए जो शॉर्टकट की यूज होती है control plus shift plus plus, means control shift और प्लस, इन तीनों को हमको साथ में प्रेस करना पड़ेगा। कंट्रोल शिफ्ट और प्लस को साथ में क्या करना पड़ेगा? प्रेस करना पड़ेगा, तब सुपर स्क्रिप्ट होगा। चलिए थोड़ा सा इसको डिटेल में हम देख लेते हैं। तो यदि हम इसको M S Word, M S Word के यूजर इंटरफेस में देखें तो एम एस वर्ड के यूजर इंटरफेस में आपको ये शो हो रहा है एक्स स्क्वायर, तो यही आपका क्या है? सुपर स्क्रिप्ट है। सुपर स्क्रिप्ट के लिए शॉर्टकट जैसे ही आप कर्जर को, माउस के कर्जर को यहाँ पर ले जाएंगे तो आपको ये शॉर्टकट दिखने लगेगा। क्या आपका control plus shift plus plus, control और शिफ्ट और प्लस को एक साथ हम प्रेस करेंगे तो सुपर स्क्रिप्ट हो जाएगा। और आपको यदि वैसे जाना है बिना शॉर्टकट के तो पहले इंसर्ट में जाएं, फिर सिंबल में जाएं, फिर मोर सिंबल में जाएं। और मोर सिंबल में आप जैसे ही जाएंगे तो ये आपको देखिए सब स्क्रिप्ट और सुपर स्क्रिप्ट का डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा, ड्रॉप डाउन मेनू में आपको दिख जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है डैश डैश एक सेकेंडरी मेमोरी डिवाइस है। तो सेकेंडरी मेमोरी डिवाइस कौन सी होती है? दो प्रकार की मेमोरी डिवाइस होती हैं, प्राइमरी मेमोरी होती है और सेकेंडरी मेमोरी होती है। हम देखे थे प्राइमरी मेमोरी में हमारी रैम और रोम थी। रैम और रोम जो होती है हमारी प्राइमरी मेमोरी होती है। कैच मेमोरी भी इसी में आ जाएगी और आपका रजिस्टर मेमोरी। तो register memory, cache memory, RAM memory, ROM memory, ये आपके किसके टाइप हैं? प्राइमरी मेमोरी के। और सेकेंडरी मेमोरी जिसे ऑक्सिलरी मेमोरी या द्वितीयक मेमोरी बोलते हैं, वो आपकी pen drive, hard disk, floppy disk, तो आपका ये फ्लॉपी डिस्क है, डीवीडी, पेन ड्राइव, ये सभी आपके क्या हैं? सेकेंडरी मेमोरी के एग्जांपल है। तो सीपीयू, सीपीयू तो आपका ये पार्ट है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट है। एएलयू सीपीयू का पार्ट है, arithmetic, arithmetic logical unit. Mouse आपका क्या है? पॉइंटिंग डिवाइस है, ड्रैग एंड ड्रॉप डिवाइस है, drag and drag and drop device, drag and draw device, mouse को ड्रैग एंड ड्रॉ डिवाइस या पॉइंटिंग डिवाइस भी बोलते हैं। ये आपका कंप्यूटर हार्डवेयर का पार्ट है, ये मेमोरी का पार्ट नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्टैंडर्ड इंटरनेट प्रोटोकॉल है। स्टैंडर्ड इंटरनेट प्रोटोकॉल जो आपका TCP transfer transmission control protocol और इंटरनेट प्रोटोकॉल होता है, यही आपका क्या कहलाता है? स्टैंडर्ड इंटरनेट प्रोटोकॉल। और इसके पहले एक मॉडल भी आया था, open system interconnection OSI model, इसी पे बेस्ड आपका लेयर्ड आर्किटेक्चर पे, इसमें कई लेयर होती हैं।
और फाइव लेयर होती हैं, ओ एस I model में सेवन लेयर होती हैं। तो T C P I P जो प्रोटोकॉल है, transmission control protocol, internet protocol, इसका फुल फॉर्म भी पूछा जाता है, यही स्टैंडर्ड इंटरनेट प्रोटोकॉल है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक उपयोगकर्ता जब कंप्यूटर ऑन करता है तब ऑपरेटिंग सिस्टम के आरंभ होने की प्रक्रिया कहलाती है। जो जब भी हम कंप्यूटर को ऑन करते हैं तो क्या होता है, बूटिंग प्रोसेस होती है, एक प्रोसेस होती है, कुछ टाइम लगता है, मिली सेकंड सेकंड का कुछ टाइम लगता है, तीस सेकंड का कंप्यूटर को स्टार्ट होने में, तो उस प्रोसेस को हम बोलते हैं बूटिंग प्रोसेस। अब इस बूटिंग प्रोसेस में दो प्रकार की बूटिंग होती है, सॉफ्ट बूटिंग भी होती है, हार्ड बूटिंग भी होती है, वार्म बूटिंग भी होती है। तो चलिए हम देख लेते हैं कि थोड़ा डिटेल में इसको देख लेते हैं। तो कंप्यूटर में बूटिंग कितने प्रकार की होती है, दो प्रकार की, कोल्ड बूटिंग होती है और वार्म बूटिंग होती है। तो कोल्ड बूटिंग कब होती है, जब हमारा कंप्यूटर ऑफ है, हम उसको ऑन कर रहे हैं, जब कंप्यूटर बंद है, पावर बटन है ऑफ है, तो हम अपना स्टार्ट बटन को प्रेस करते हैं, सिस्टम को ऑन करते हैं, तो कोल्ड बूटिंग कहलाता है। जब पहली बार आप सिस्टम को ऑन करेंगे, स्विच ऑफ था, ऑन किया, तो वो जो बूटिंग हुई उसको हम कोल्ड बूटिंग कहेंगे। यूजर के द्वारा पावर बटन को दबाने के बाद यह रोम से सभी निर्देशों को पढ़ेगा और ऑपरेटिंग सिस्टम स्वचालित रूप से सिस्टम में लोड कर देगा। ये कोल्ड बूटिंग। वार्म बूटिंग क्या है, कभी-कभी कंप्यूटर हैंग हो जाता है, किसी कारणवश से सिस्टम को रीस्टार्ट करना पड़ता है, तो चालू ही सिस्टम में जब हम सिस्टम को रीस्टार्ट करते हैं तो कंप्यूटर फिर से हमारा क्या होता है, बूट नहीं होता, रीबूट होता है, उसी को हम बोलते हैं वार्म बूटिंग। तो ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कोल्ड बूटिंग और वार्म बूटिंग, तो पूछा जाता है क्वेश्चन। अब मान लीजिए कि कंप्यूटर हैंग हो गया, तो कंप्यूटर हैंग हो गया तो हम क्या करेंगे, शॉर्टकट यूज करेंगे alt plus control plus delete और फिर रिबूट कर सकते हैं alt plus control plus delete के द्वारा। चलिए बायोस देख लेते हैं। बायोस भी इसी से संबंधित है, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम, एक तो इसका फुल फॉर्म पूछा जाता है। यह सभी इनपुट आउटपुट उपकरणों के कामकाज में मदद करता है। इसके अलावा यह बूट प्रक्रिया के दौरान सभी उपकरणों के काम को शुरू करने में भी मदद करता है। तो जो क-, सभी उपकरण हैं वो सुचारू रूप से काम करें, उसके लिए ये बायोस यूज होता है, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम। ये इसी से रिलेटेड था दोस्तों। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन। निम्नलिखित में से किस फाइल में रेडीमेड स्टाइल होती है जिनका उपयोग वर्ड डॉक्यूमेंट के लिए किया जा सकता है? तो हम जानते हैं जो टेम्पलेट्स होता है, टेम्पलेट्स ये मोबाइल में भी मैसेज जो होते हैं, रेडीमेड मैसेज होते हैं, वो भी टेम्पलेट्स के फॉर्म में होते हैं। इसी प्रकार वर्ड डॉक्यूमेंट में जो रेडीमेड स्टाइल होती हैं वो टेम्पलेट्स कहलाती हैं, हम ऑटोमेटिक उनको यूज कर सकते हैं एज it is.
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा सी डी रोम का तात्पर्य क्या है? मीन्स सी डी रोम का stand for, C D ROM का फुल फॉर्म पूछा जा रहा है। तो सी डी का मतलब होता है कॉम्पैक्ट डिस्क और रोम का मतलब होता है read only memory. Read only memory ऐसी मेमोरी जिसमें हम रीड कर सकते हैं, राइट नहीं कर सकते, ठीक है। तो रोम जो होती है, रोम का full form read only memory, C D का फुल फॉर्म कॉम्पैक्ट डिस्क। इसी प्रकार डीवीडी का फुल फॉर्म भी पूछा जाता है दोस्तों। तो डीवीडी का फुल फॉर्म होगा digital versatile disc, digital video display. इसके दो फुल फॉर्म होते हैं। इसी प्रकार रोम है तो रैम का रैंडम एक्सेस मेमोरी। रैम के दो पार्ट पार्ट होते हैं, स्टैटिक रैम और डायनेमिक रैम। तो ये आप कुछ फुल फॉर्म भी आप देख लीजिए, इसको भी हमने डिस्कस किया था रैम रोम को। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे पहली गणना करने वाली डिवाइस, अर्लीस्ट कैलकुलेटिंग डिवाइस। तो जो सबसे कैलकुले पहली कैलकुलेटिंग डिवाइस थी एबैकस, ये चीन के बेबीलोन में पाई गई थी, बहुत पुरानी है, ठीक है। तो कैलकुलेटिंग सबसे पुरानी डिवाइस जो है कौन सी है? एबैकस। ये जो डिफरेंस इंजन है और एनालिटिकल इंजन है, तो ये आपकी इसके जो खोज किए थे चार्ल्स बाबेज, जो फादर ऑफ कंप्यूटर हैं चार्ल्स बाबेज, चार्ल्स बाबेज के द्वारा, चार्ल्स बैबेज के द्वारा difference engine and analytical engine की डिस्कवरी की गई थी। और कैलकुलेटर, कैलकुलेटर की खोज किसने की थी? कैलकुलेटर की खोज आपका फोर जीरो जीरो फोर जो इंटेल प्रोसेसर था, फोर बिट का प्रोसेसर था और ये एज अ कैलकुलेटर ही था। तो इंटेल के द्वारा four zero zero four four bit के प्रोसेसर की खोज की गई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी लाइन स्पेसिंग एम एस वर्ड 2007 में अमान्य है? मीन्स इनवैलिड लाइन स्पेसिंग है। तो इसको हम डिटेल में देखेंगे। यहाँ पर आंसर है ट्रिपल। ट्रिपल टाइप का कोई लाइन स्पेसिंग एम एस वर्ड में नहीं होती, मल्टीपल होती है, सिंगल होती है, डबल होती है। तो चलिए इसको डिटेल में देख लेते हैं। तो जब हम अपने डॉक्यूमेंट को डिज़ाइन करते हैं और फॉर्मेट संबंधी निर्णय लेते हैं तो आपको लाइन और पैराग्राफ स्पेस पर विचार करने की आवश्यकता होती है। आप पढ़ने में सुधार करने के लिए स्पेसिंग बढ़ा सकते हैं और पेज पर अधिक टेक्स्ट फिट करने के लिए इसे कम भी कर सकते हैं। तो लाइन स्पेसिंग देख लेते हैं। लाइन स्पेसिंग एक पैराग्राफ में प्रत्येक लाइन के बीच एक स्थान होता है। वर्ड आपको लाइन स्पेसिंग को single space, one line high, double space या कोई अन्य डिस्टेंस में जो आप चाहते हैं को अनुकूलित की अनुमानित देता है। मीन्स वर्ड में डिफ़ॉल्ट स्पेसिंग 1.08 लाइन की होती है, जो सिंगल स्पेस से थोड़ी सी कम होती है। चलिए नेक्स्ट आगे देखते हैं इसको। तो आपको होम टैब पर जाना होगा लाइन स्पेसिंग के लिए, लाइन और पैराग्राफ स्पेसिंग कमांड पर क्लिक करना होगा, फिर जो आप चाहते हैं लाइन स्पेसिंग वो चुने। तो जैसे हम यहाँ जाएंगे तो ये देखिए लाइन स्पेसिंग ऑप्शन दिख रहा है आपको। क्या दिख रहा है? Line spacing option. इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस प्रकार का दिखेगा। तो यहाँ पर देखिए ये लाइन स्पेसिंग खुला हुआ है। लाइन स्पेसिंग में देखिए exactly single 1.5 lines, double at least exactly multiple, but यहाँ पर ट्रिपल नहीं है, ट्रिपल करके लाइन स्पेसिंग नहीं होती। तो इन ऑप्शंस को भी आप एक बार ससरी निगाह से देख के रखिएगा, इनसे भी क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ईमेल द्वारा भेजे गए अवांछित संदेशों को कहा जाता है। तो जो आपके अनवांटेड मैसेज होते हैं सेंड किए जाते हैं उनको हम स्पैम बोलते हैं। और जब आप अपना ईमेल खोलेंगे तो जो अनवांटेड मैसेज हैं, अवांछित संदेश हैं, वो आपके स्पैम फोल्डर में रहते हैं और 30 दिनों तक लगभग रहते हैं, फिर अपने आप ऑटोमेटिक डिलीट भी हो जाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2007 और माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2007 में फाइल्स के डिफ़ॉल्ट एक्सटेंशन, तो हम फाइल के एक्सटेंशन देख चुके हैं कि जो भी फाइल बनती है किसी भी सॉफ्टवेयर में उसके दो नाम होते हैं, एक प्राइमरी नाम होता है और एक एक्सटेंशन नेम होता है। तो प्राइमरी नेम के बाद जो एक्सटेंशन नेम होता है उसी एक्सटेंशन की बात की जा रही है। तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में जो आपका एक्सटेंशन होता है D O C dot D O C X होता है और माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में होता है dot X L S X. तो ये 2007 की बात है। 2007 के पहले यदि बात करेंगे एम एस वर्ड 2003 में तो D dot D O C होगा, डॉट डी ओ सी। और M S Word M S Excel 2003 की बात करेंगे तो उसमें फाइल का जो डिफ़ॉल्ट एक्सटेंशन होगा डॉट एक्स एल एस होगा। ये हम बात कर चुके हैं। इसी प्रकार पावर पॉइंट में होगा dot P P T, dot P P T और dot P P T X. ठीक है, चलिए इसको एक बार देख लेते हैं। इसको आप लोग एक बार क्लास देख लीजिए, प्रीवियस प्रीवियस क्लास हम डिस्कस कर चुके हैं, उसमें हमने फाइल एक्सटेंशन जो है वर्ड, एक्सेल और पावर पॉइंट तीनों को डिस्कस किया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा एम एस एक्सेल में वह सिंगल स्प्रेडशीट जिसमें पंक्तियों और स्तंभों द्वारा आयोजित सेल होती है। तो जो एक स्प्रेडशीट होती है सिंगल स्प्रेडशीट, उसको हम वर्कशीट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? वर्कशीट बोलते हैं। किसमें? एम एस एक्सेल में रोज और कॉलम के द्वारा हमारी स्प्रेडशीट बनती है। जब उसमें हम कुछ टाइप करना चालू करते हैं, टाइप कर देते हैं तो उसे हम वर्कशीट बोलते हैं। By default M S Excel में तीन वर्कशीट बनी बनाई देता है, sheet one, sheet two, sheet three. और कई सारी वर्कशीट का जो कलेक्शन होता है दोस्तों उसको हम वर्कबुक बोलते हैं। उसको क्या बोलते हैं हम? वर्कबुक। ये छोटे छोटे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एम एस एक्सेल में पिछले वर्कशीट में स्थानांतरित करने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का उपयोग करना पड़ेगा? प्रीवियस वर्कशीट में हमको जाना है तो हमको क्या करना पड़ेगा? कंट्रोल प्लस पेज अप का यूज करना पड़ेगा शॉर्टकट का। और पिछले के लिए अगले हमको वर्कशीट में जाना है तो अगले वर्कशीट के लिए control plus page down. Page up का ही मतलब है ऊपर, तो ऊपर कहाँ जाना है? ऊपर मतलब नेक्स्ट वर्कशीट में जाना है, मतलब पिछली वर्कशीट में, प्रीवियस वर्कशीट में जाने के लिए कंट्रोल प्लस पेज अप, और अगली वर्कशीट मतलब नेक्स्ट वर्कशीट में जाने के लिए कंट्रोल प्लस पेज डाउन का शॉर्टकट का उपयोग किया जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
पूरे डॉक्यूमेंट को देखने के लिए निम्नलिखित में से किस प्रिंट कमांड का चुनाव करना चाहिए? तो देखते हैं प्रिंट प्रीव्यू। प्रिंट प्रीव्यू एक ऐसा ऑप्शन है कि प्रिंट के करने से पहले हमको पूरा क्या करता है, व्यू कराता है कि उसमें हम कुछ चेंजेस भी कर सकते हैं और इसमें हम पूरे डॉक्यूमेंट को एक साथ देख सकते हैं, उसको जूम भी कर सकते हैं, मिनिमाइज भी कर सक करके देख सकते हैं। तो प्रिंट प्रीव्यू को हम अब प्रिंट आल, प्रिंट आल में प्रिंट कर लेगा पूरा, उसमें हमको कोई पूरा डॉक्यूमेंट दिखेगा नहीं। प्रिंट एक से पाँच, यदि ये प्रिंट एक से पाँच हम देखेंगे तो उसमें से एक से पाँच तक का प्रिंट केवल होगा। प्रिंट नल मतलब कोई प्रिंट नहीं होना चाहिए। तो प्रिंट प्रीव्यू को थोड़ा सा हम डिटेल में देख लेते हैं क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन पूछा गया है। प्रिंट प्रीव्यू एक ऐसी सुविधा है जो आपके कंप्यूटर स्क्रीन पर प्रदर्शित करती है कि प्रिंट होने पर हार्ड कॉपी कैसे दिखेगी। प्रिंट प्रीव्यू का उपयोग करके हम प्रिंट से पहले मौजूद किसी भी त्रुटि का पता लगा सकते हैं और प्रिंट का लेआउट सुधार सकते हैं। तो दो प्रकार के तरीके हैं। सबसे पहले हम री, रिबन में फाइल मेनू पर क्लिक करेंगे, उसके बाद प्रिंट प्रीव्यू पर क्लिक करेंगे। दूसरा तरीका है control plus F two. Control plus F two shortcut का उपयोग करेंगे तो control plus F two shortcut से भी हम प्रिंट प्रीव्यू पे जा सकते हैं या फाइल मेनू पे जाके प्रिंट प्रीव्यू का ऑप्शन पे क्लिक करके हम प्रिंट प्रीव्यू देख सकते हैं। नेक्स्ट है print preview in M S Word. M S Word में प्रिंट प्रीव्यू नाम की एक सुविधा उपलब्ध होती है जिसके माध्यम से किसी डॉक्यूमेंट को छापने से पहले ही स्क्रीन पर देखा जा सकता है। वह डॉक्यूमेंट छपने के बाद कैसा लगेगा, डॉक्यूमेंट को प्रिंट होने से पहले इस प्रकार देख लेना हमेशा अच्छा रहता है ताकि डॉक्यूमेंट में कोई जानकारी ठीक ना होने पर आप उसे तुरंत सुधार सकते हैं। इस ऑप्शन के द्वारा आप एक या एक से अधिक पेज एक साथ देख सकते हैं। यही पूछा गया था कि एक या एक से अधिक पेज एक साथ देख सकते हैं, सभी पेजों को एक साथ देख सकते हैं प्रिंट प्रीव्यू ऑप्शन के द्वारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। थोड़ा सा इसमें हम देख लेते हैं कि प्रिंट प्रीव्यू ऑप्शन में कौन-कौन सी मुख्य बटन होती हैं। तो प्रिंट प्रीव्यू मुख्य प्रिंट प्रीव्यू ऑप्शन में मुख्य बटन जो होती है, मेन बटन होती है, प्रिंट होती है, मैग्नीफायर होता है, सिंगल पेज होता है, मल्टीपल पेज होता है, क्लोज रिव्यू होता है, ये सभी बटन होती हैं। चलिए नेक्स्ट, ये देखिए जब हम फाइल में जाएंगे, फाइल मेनू में, मेनू बार में फाइल मेनू में जाएंगे तो फाइल मेनू में ये आपका new, open, close, save, save as, save as web, यहाँ पर देखिए ये आपका प्रिंट प्रीव्यू है। प्रिंट के जस्ट ऊपर, प्रिंट के जस्ट ऊपर आपका ये प्रिंट प्रीव्यू है। जब आप इसमें क्लिक करेंगे तो आपको प्रिंट प्रीव्यू का डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो चलिए दोस्तों आज की क्लास ख़त्म हो रही है क्योंकि 20 क्वेश्चंस थे प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन में, जो शिफ्ट 2 था 11 दिसंबर 2017 का, तो उसको हमने डिस्कस कर लिया है। अब नेक्स्ट क्लास हम जो है जल्द ही लेंगे। चलिए thank you.